Hello guys, welcome to Real Car Facts and कैसे आप सब लोग। तो गाइस आज का जो टॉपिक होने वाला है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। uh, मैंने जब इनिशियल डेज में जब ड्राइविंग स्टार्ट की थी तो मुझे भी ये प्रॉब्लम फेस हुई थी। तो आज हम इसी प्रॉब्लम को कवर करेंगे कि ये प्रॉब्लम क्यों आती है। तो गाइस आपने भी नोटिस किया होगा कि कई बार आपके गाड़ी का Brake Pedal हार्ड हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे और इससे कैसे बच सकते हैं वो भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो गाइस कई बार आपने देखा होगा कि वाइल ड्राइविंग जब भी कभी हम न्यूट्रल में गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं स्पेशली, और या गाड़ी का जब इंजन ऑफ है तो ये Brake Pedal अपने आप हार्ड हो जाता है। गाइस आपने नोटिस किया होगा स्पेशली इन स्लोप और किसी भी ढलान वाले एरियाज़ में जब आप गाड़ी को आपको एक्सेलरेट करने की ज़रूरत नहीं होती तो कई लोग गाड़ी को न्यूट्रल में रख देते हैं और न्यूट्रल में रख के गाड़ी को ब्रेक अप्लाई करते हैं। तो उससे प्रॉब्लम ये होती है यार, जब आप फर्स्ट टाइम ब्रेक अप्लाई करोगे न्यूट्रल में गाड़ी को चलाते हुए तो फर्स्ट टाइम हो सकता है आपकी ब्रेक ढंग से अप्लाई हो जाए, सेकंड टाइम करोगे, थर्ड टाइम करोगे, जैसे जैसे आप इसकी ब्रेक अप्लाई करोगे ब्रेक हार्ड होना स्टार्ट हो जाएगी और एक टाइम ऐसा आएगा कि आपकी ब्रेक बिल्कुल हार्ड हो जाएगी। गाइज वैसे तो हमारे कार का ब्रेकिंग सिस्टम हाइड्रोलिक ऑयल पे काम करता है, बट कार में ब्रेकिंग का प्रेशर बढ़ाने के लिए एक वैक्यूम बूस्टर लगाया जाता है और वैक्यूम बूस्टर का काम ही यही होता है कि जिस प्रेशर से हम ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं वो उसको मल्टीप्लाई करके यूज़ करता है। एंड जो वैक्यूम बूस्टर जो वैक्यूम जनरेट करता है वो इंजन के थ्रू करता है। तो इंजन की सक्शन पावर के थ्रू वैक्यूम जनरेट होता है, जो कि कार में जब भी हम ब्रेक अप्लाई करते हैं तो उसको प्रेशर को वो मल्टीप्लाई करता है। तो वो एक तरह से हमारे जो कार की जो ब्रेकिंग पावर है उसको और बढ़ाता है, उसको और बूस्ट करता है। इसीलिए हम कार में वैक्यूम बूस्टर का यूज़ करते हैं। तो गाइस इसमें होता क्या है, जब भी कार हम न्यूट्रल में ड्राइव करते हैं या जब भी कार का इंजन ऑफ होता है तो इंजन वो सक्शन जनरेट नहीं कर पाता और वो सक्शन जनरेट ना करने की वजह से वो वैक्यूम बूस्टर वो वैक्यूम नहीं बना पाता। उसकी वजह से हमारा जो Brake Pedal है वो हार्ड होने लग जाता है। वैसे ही सिमिलरली जब भी आप किसी हाई ट्रैफिक में चलते हैं और आपने गाड़ी न्यूट्रल में चला रहे हो और आप ब्रेक का यूज़ कर रहे हो तो बार बार ब्रेक करने से क्या होता है, आपका वैक्यूम रिलीज हो जाता है और इंजन न्यूट्रल में होने की वजह से, इंजन ऑफ होने की वजह से इंजन वो सक्शन नहीं जनरेट कर पाता, जिससे वैक्यूम नहीं बन पाता कार में। तो इसीलिए आपको ये प्रॉब्लम आती है कि आपका Brake Pedal हार्ड होता है। तो गाइज अब बोनट ओपन करके हम देखते हैं प्रैक्टिकली कि ये वैक्यूम बूस्टर कहाँ पे लगा होता है और कैसे ये काम करता है। गाइज अब आ गए हम अपनी गाड़ी के बोनट में और गाइज जैसे आप देख रहे होंगे यहाँ से आपको अपनी कार का ब्रेक ऑयल चेंज किया जाता है और ये अटैच होता है चार लेन के साथ, जो चारों लेन आपके चारों व्हील्स के साथ अटैच होती है। सिमिलरली यही चीज़ आपको आपके बूस्टर के साथ, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ सामने ये आपका वैक्यूम बूस्टर है, कई लोग उसे brake booster भी बोलते हैं। तो यही वैक्यूम बूस्टर आपका वैक्यूम जनरेट करता है और यही वैक्यूम बूस्टर आपका कनेक्ट होता है आपके इंजन के साथ। तो इंजन की सक्शन पावर के साथ ये अपना वैक्यूम जनरेट करता है और उसी वैक्यूम के साथ आपके कार में वैक्यूम ब्रेक्स पावर अप्लाई होती है। तो गाइस ये सिंपल सा एक फंडा है जिसको ज़्यादा मैं खींचूंगा नहीं। ये सिंपल सा एक वो है लॉजिक जिसके थ्रू आपके कार में वैक्यूम ब्रेक सप्लाई होती है या वैक्यूम जनरेट होता है। तो गाइज़ अगर आप इस चीज़ को लेके वरी हो रहे हैं कि हमारे कार में कुछ ब्रेकिंग इशू आ रहा है या हमारा Break Pedal हार्ड हो जाता है, तो गाइज़ इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, कोई ये इशू नहीं है आपकी कार का कि Break Pedal आपका हार्ड हो रहा है। Break Pedal हार्ड क्यों होता है ये भी हमने डिस्कस किया। एंड अभी हम कार में चलते हैं एंड, एंड देखते हैं कि ब्रेक इस अगर आपका Break Pedal हार्ड हो रहा है तो आप उससे कैसे बच सकते हैं या हम क्या कर सकते हैं जब हमारा Break Pedal हार्ड हो तो। तो सीधे चलते हैं कार में एंड डिस्कस करते हैं चीज़। तो गाइस जैसे भी हमने डिस्कस किया कि हमारा कार का Break Pedal हार्ड क्यों होता है, तो अभी हम देखते हैं कि अगर हमारा कार का Break Pedal हार्ड हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए उस केस में। तो जैसे हमने देखा यार, आ, कार का Break Pedal हार्ड होने का रीज़न कि जब भी हमारे कार का इंजन ऑफ होगा या हम न्यूट्रल में कार ड्राइव कर रहे होंगे, जब भी कभी हमारा इंजन सक्शन जनरेट नहीं कर पा रहा होगा, उसकी वजह से हमारा वैक्यूम बूस्टर वैक्यूम नहीं जनरेट कर पाता, तो हमारे को ये इशू फेस होता है। तो अब इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? इससे बचने के लिए स्पेशली जब हमने देखा है कि ये चीज़ें हमें कब फेस होती है, जब भी हम किसी स्लोप वाले एरियाज़ में जहाँ पे हमें गियर की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे हम न्यूट्रल रख के ड्राइव करते हैं। तो कभी भी स्लोप वाले एरियाज़ में, कभी भी ढलान वाले एरियाज़ में आप अपनी गाड़ी को न्यूट्रल पे ड्राइव मत करिए। उससे क्या होगा, उससे आपका Break Pedal हार्ड हो सकता है। तो आप जब भी किसी स्लोप वाले एरियाज़ में या स्पेशली जब कभी हिल्स में ड्राइव कर रहे हो, चढ़ते समय आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट जब आप उतर रहे हो तो नॉर्मली लोग न्यूट्रल में रख लेते हैं गाड़ी को। तो आपको कभी भी अपनी गाड़ी न्यूट्रल में रख के ड्राइव नहीं करनी है। आपको जब भी आप नीचे उतरो आपको कार को गियर में ही रखना है। एंड सेकेंड थिंग, जब भी कभी आपको लग रहा है कि आपका Break Pedal हार्ड हो रहा है, उस टाइम पे आपको अपने क्लच का यूज़ करना है। अपना, आपको अपना क्लच अप्लाई करना है एंड जैसे ही आप अपना क्लच अप्लाई करेंगे आपका Break Pedal नॉर्मल अपनी पोजीशन पे आ जाएगा। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। तब तक के लिए subscribe to our channel and like to this video.